जोहार, मैं नूर्थ इटली में रहता हूँ, यहां की स्थिती बेहत खराब है और यही वह छेतर है जहां कोरोना महमारी का प्रकोप सबसे ज्यादा फैला हुआ है बंदी के कारण लोग घर से नहीं निकल रहे हैं, बहुत कम लोग हैं, मैं आपको जरासा इस रोड का नजारा दिखा दूँ, सडकें सुनसान पड़ी हैं, बहुत कम गारियों का आना जाना हो रहा है कुछ दूर तक मैं आप लोगों को दिखाने के कुशिस करता हूँ, जूम करता हूँ, लोग, बहुत कम लोग यहां पर घुम रहे हैं मैं आपको बता दूँ कि इटली की चिकिसा बिवस्था अपनी बहतरीन सुविधाओं के लिए दुनिया में दूसरा स्थान रखता है हर नागरिक को जन से लेकर मरंता की फ्री मेडिकल सर्विस मिलती है, चिकप, दवा, सब कुछ फ्री है सारे होस्पिटल्स सुविधायुक्त है, आधुनिक्तम मशीने लगी हुई है, इसके बावजूद हाज इतली का स्वास्यतंत्र बेबस नजर आ रहा है आखिर क्यों? क्योंकि महामारी के कारण अस्पतालों की छमता से कई गुना ज्यादा मरीजों की संख्या बढ़ गई है जिने संभालना, सरकार, डोक्टर्स, नर्स, मतलब स्वास्त करनियों के लिए काफी मुश्किल होता चला जा रहा है देश गंभिर आपकाल से गुजर रहा है, अब तक चार हजार से अधिक लोगों की मौते हो चुकी है पांच हजार से अधिक लोग ठिक भी हो गए हैं, लेकिन चालिस हजार के करेब लोग संक्रमी थे जिनका इलाश बिभीनस का तालों में चल रहा है जब तक महामारे अपनी चोटी चरम तक न पहुँचे, संख्या में बढ़ोतरी होती रहेगी, जो काफी भयावा है मैं आप लोगों से गुजरिस करना चाहता हूँ कि आप लोग इस महामारे को हलके में न ले आप लापरवाही न बरते संक्रमन को रोकने का सबसे बड़ा उपाय है अपने अपने घरों में रहना अनावश्यक बाहर न निकले और विशेस कर WHO विश्वस्वास से संगठन के दिशा निर्देशों का गंभिरता पुर्वक पालन कले बिलकुल अर्जिंट काम के लिए ही बाहर निकले लेकिन एक मीटर की दूरी बनाए रखे हम लोगों को हर बात में भीड लगाने की आदत है जो अभी के लिए बेहत खतरमाख होगा यदि स्कूल कॉलेज की छूटी कर दी गई हो तो कृप्या आप लोग अपने घर पर है याद है जब यहां सार्वजनिक और शेक्षनिक संस्थानों की बंदी की घोशना हुई लोग खुशी से जूम उठे जाता तर लोग टूर, पार्टी, होलिडे पेकेज, पिकनिक इत्याती में व्यस्त हो गए परन्तु कोरोना वाइरस, खामोशी पुरुवक, उन लोगों के साथ घोमता रहा, घोमता रहा लापरवाही के कारण हजारों लोग संक्रमित हो गए संक्रमन के शुरुवाती दिनों में खुद मरीजों को इसका पता तो नहीं चला लेकिन जब बिमारे के पुष्टी हुई, तब तक वाइरस काफी लोगों को अपनी चपेट मिले चुका था जिसका खामियाजा आज भूगतना पड़ रहा है रोज होस्पिटल में एडविट हर तीसरा व्यक्ति मर रहा है मिर्तकों को दफनाने के लिए कब्रिस्टान में जगह नहीं है सेना की सहायता से शवों को दूर किसी दूसरे अस्थान की शवदा भट्यों पर उनके दहन के लिए ले जाया जा रहा है ये भट्यां 24 घंटे काम कर रही है एक के पीछे एक लाशों को जलाया जा रहा है लोग लिपट कर रो नहीं सकते एक साथ जमा नहीं हो सकते अंतिम संसकार का सामुईक अनुस्ठान में भाग नहीं ले सकते आपको क्या लगता है मैं जासुसी उपन्यास की कोई कहानी सुना रहा हूं क्या नहीं इस विकट परिष्ठी की को रोज जी रहा हूं इसलिए मैं आगरह कर रहा हूं प्लीज प्लीज घर पर रहें जै जारखंड जै हिंद जै भारत